जतिन जी, अगर हम सेहत की बात करें तो आजकल देखा जा रहा है कि हर घर में कोई ना कोई व्यक्ति किसी ना किसी बीमारी से पीड़ित है और ये समस्या इतनी ज़्यादा बढ़ती जा रही है, हमारी हेल्थ किसी ना किसी कंडीशन में कॉम्प्रोमाइज़ हो रही है। अगर एस्ट्रोलॉजी को हम रिलेट करें हेल्थ के साथ तो क्या वाकई इसका कोई कोरिलेशन है?
बिल्कुल बिल्कुल। वास्तव में आप सब लोगों को बताना चाहूंगा क्या होता है कि हम जब देखते हैं लगन चार्ट, यूजुअली आपने देखा होगा सीधा एक लगन चार्ट देख करके आपको बता दिए जाती हैं रेमेडीज, आप ये कर लीजिए। परंतु क्या है, आपकी हेल्थ के लिए हमेशा नवमांश कुंडली तो हमें देखनी है क्योंकि वो जीवन के सभी पहलुओं के ऊपर बात करती है। इसके अलावा चौसठवें नवमांश की जब दशा चलती है तब कहीं ना कहीं हेल्थ की प्रॉब्लम आती है, या कहीं ना कहीं बाईसवें द्रेश कांड की, क्योंकि ये एस्ट्रोलॉजी इतनी वास्ट है, कुछ लोगों ने उसको सिर्फ एक लगन चार्ट के ऊपर बना करके रख दिया कि केवल एक लगन चार्ट देखा, जबकि मैं हमेशा बोलता हूं क्या दो घंटे में पैदा हुए सभी लोगों का भाग्य एक जैसा हो सकता है? नहीं। जब भी आप कभी देखेंगे छठे घर की, आठवें घर की या बारहवें घर की कहीं ना कहीं दशा चलेगी, कुछ ना कुछ ऐसा कॉम्बिनेशन बनेगा, यानी उसके नक्षत्रास छठे घर में, आठवें घर में या बारहवें घर में होंगे, तब कहीं ना कहीं हमारी हेल्थ खराब होती है। इसके अलावा लगन गंडांत भी एक चीज बोली जाती है, यानी लगन कितने डिग्रीज का है आपका। पहले तीन डिग्री में होगा तो आपका लगन कमजोर हो गया। इसके अलावा अंतिम तीन डिग्री यानी सत्ताईस से तीस डिग्री का है तो भी लगन कमजोर हो गया। इसके अलावा लग्नेश यानी लगन लॉर्ड कहां पर बैठा है, एसेंडेंट का जो लॉर्ड है वो कहां बैठा है, ये चीज भी देखनी होती है। यानी कहीं सिक्स्थ हाउस में तो नहीं बैठा, कहीं एट्थ हाउस में तो नहीं बैठा, या कहीं ट्वेल्थ में तो नहीं चला गया। फिर उसके अलावा ये कंडीशन देखी जाती है कि आप एक्चुअली राइट now कहां पर हो, आप अपने जन्म स्थान से हो या उससे कहीं दूर चले गए हो, तो कहीं ना कहीं उससे भी हमें प्रभाव मिलता है। तो इसलिए आप केवल ऐसा मत सोचिए कि एक लगन चार्ट किसी ने देखा और बोल दिया। मेन बात यह होती है दशा अच्छी नहीं चल रही होगी तो आप उसके दान कर सकते हैं, तो कहीं ना कहीं बेटरमेंट हो जाती है। बाकी मेडिकल एडवाइस मैं कभी मना नहीं करता, क्योंकि दान, स्नान, मंत्र, यंत्र, औषधि, ये चीज हमारे शास्त्रों में पहले भी लिखी हुई थी और इसको हमें अपने शास्त्रों की इज्जत करनी चाहिए। आज मैंने देखा अमेरिका के कैपलर यूनिवर्सिटी में भी हमारी एस्ट्रोलॉजी पढ़ाई जा रही है, कल को वो लोग इतनी इज्जत कर रहे हैं, बट हम लोग अपनी ही एस्ट्रोलॉजी की इज्जत नहीं कर पाते। उसका रीजन है कि बहुत लोगों ने हमें बहुत सी भ्रांतियों में डाल दिया। मैं एक ही चीज बोलता हूं कि कभी भी ज्योतिष डराने के लिए नहीं बनाया गया था, आप उसको जितना भी हो सके अच्छे से अच्छे उसका लाभ उठा सकते हैं। कुछ दान कीजिए, अगर बलवान करना है अपने लगन को तो आप लगन लॉर्ड का आप स्टोन भी पहन सकते हैं, यानी अगर आप उसका स्टोन पहनेंगे तो कहीं ना कहीं उस ग्रह को आप बलवान करेंगे, क्योंकि षटबल में हमें यह देखना होता है कि वो ग्रह कितने डिग्रीज का है। तो जब डिग्रीज कम होती हैं तो उसकी अवस्थाएं होती हैं, बाल अवस्था, कुमार अवस्था, युवा अवस्था, मृतावस्था, वृद्धावस्था, इस प्रकार अवस्थाएं होती हैं। तो हमें देखना होता है अगर हमें उससे बलवान करने की जरूरत है तो हम उसका स्टोन भी धारण कर सकते हैं और कहीं ना कहीं अपने लगन को बलवान कर सकते हैं। इसके साथ साथ मेडिसिन लेते रहें तो कहीं ना कहीं धीरे धीरे बेटरमेंट हो जाती है। जी जी।
तो।